तो पिछली क्लासेस में हमने one N F, two N F, three N F, multi value dependency, closure, candidate key, ये सारी चीजें हमने देखी। और फिर हमने बात की कि आपका क्या कहते हैं डिपेंडेंसी प्रिजर्वेशन के लिए क्या-क्या रूल होते हैं। फिर हमने देखा डिकम्पोजिशन के डिजायरेबल प्रॉपर्टीज क्या-क्या होते हैं, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया था जो ये डिकम्पोजिशन है, जो आप डिकम्पोजिशन की बात कर रहे हो, ये आपका फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म में काम आएगा। तो आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म या 5NF की, ठीक है। तो समझते हैं fifth, five, fifth normal form होता क्या है। तो a relation is in 5NF if it is in 4NF। Relation 5NF में होगा, इसका मतलब पक्का है कि वो 4NF में तो होगा ही होगा। And not contains any joint dependency, ध्यान रखना कोई भी ज्वाइंट डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए, कोई भी ज्वाइंट डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए जो हमने पहले डिस्कस किया। इट मींस ज्वाइंट डिपेंडेंसी मतलब जो हम ज्वाइंट डिपेंडेंसी की बात कर रहे थे वो नहीं होनी चाहिए, और साथ में जो भी ज्वाइनिंग आप करते हो शुड बी लॉसलेस, ठीक है। मतलब आपको जो ज्वाइन मिलना चाहिए जब टेबल आप, अ, कहना चाहिए ज्वाइन करते हो, वो कैसा होना चाहिए, लॉसलेस होना चाहिए, लॉसी नहीं होना चाहिए। मतलब टपल्स ना तो बढ़ने चाहिए ना ही घटने चाहिए ज्वाइन करने के बाद। जब मतलब आप एक टेबल को डिकम्पोज करते हो, ठीक है, अभी तक हमने क्लास में क्या देखा कि जब हम एक टेबल को डिकम्पोज करते हैं मल्टीपल टेबल्स में, और फिर क्या करते हैं, इनको हम क्या करते हैं, इन सारे टेबल को ज्वाइन करके हम पेरेंट टेबल लाने की कोशिश करते हैं। तो जो पेरेंट टेबल होना चाहिए वो एज इट इज बिल्कुल ही एग्जैक्टली सेम होना चाहिए, लॉसलेस होना चाहिए, मतलब जितने टपल्स थे उतने ही टपल होने चाहिए, एक्स्ट्रा टपल नहीं आने चाहिए, ना ही कम टपल आने चाहिए, ठीक है। तो 5NF is satisfied, satisfied when all the tables are broken into as many tables as possible in order to avoid redundancy. 5NF तब सेटिस्फाइड होता है जब आप टेबल को क्या करते हो, डिकम्पोज करते हो, ब्रोक करते हो, सॉरी ब्रेक करते हो इन मेनी टेबल्स, ठीक है, रिडंडेंसी को अवॉइड करने के लिए, ठीक है। और लेकिन जब उसको आप ज्वाइन करो तो कैसा होना चाहिए, लॉसलेस होना चाहिए। 5NF को हम इसलिए प्रोजेक्ट ज्वाइन नॉर्मल फॉर्म भी बोलते हैं, project join normal form PJNF, ठीक है। तो बट ऑब्वियस एग्जांपल हमने डिस्कस किया हुआ है। अगर आप देखो जैसे ये आपका एबीसी टेबल है, तो मैंने आपको बताया आप क्या करो, कॉमन कॉलम के बेस पे ब्रेक करो, बट ऑब्वियस है कॉमन कॉलम के बेस पे ब्रेक करो, और जो कॉमन कॉलम होना चाहिए वो कैंडिडेट की होना चाहिए। जैसे कि इसमें देखो ये जो है कैंडिडेट की बनाया जा सकता है क्योंकि वैल्यूज यूनिक है, और सी को कैंडिडेट की बनाया जा सकता है क्योंकि सी में वैल्यूज यूनिक है। अगर इनके बेस पे डिकम्पोजिशन करें, मतलब इनको कॉमन कॉलम बनाए ए को या सी को, तो बट ऑब्वियस है जो डिकम्पोजिशन होगा वो आपका लॉसलेस होगा। मतलब उसके बाद अगर उन दोनों डिकम्पोज टेबल को अगर ज्वाइन करोगे तो आपको ओरिजिनल टेबल मिल जाएगा और एग्जैक्टली उतने ही टपल्स या रो मिलेंगे। तो देखो मैंने ए के बेस पे अगर इसको स्प्लिट किया तो ए बी तो zero one hundred, zero two two hundred, zero three three hundred, zero four two hundred, तो zero one hundred, zero two two hundred, zero three three hundred, zero four two hundred. और यहां देखो ए सी, तो zero one C one, zero two C one, C two, zero three C three, zero four C four, ये सारे के सारे आ गए। अगर इन दोनों टेबल को मैं जोड़ूं तो बट ऑब्वियसली देखो जीरो वन एक ही बार मैच करेगा तो केवल इसके करस्पॉन्डिंग एक रो आएगा, जीरो टू एक बार मैच करेगा तो इसके करस्पॉन्डिंग केवल एक रो आएगा, जीरो थ्री एक बार मैच करेगा तो इसके करस्पॉन्डिंग एक रो आएगा, जीरो फोर एक बार मैच करेगा तो इसके करस्पॉन्डिंग एक ही रो आएगा। तो आपका जो डिकम्पोजिशन है लॉसलेस है, ठीक है। तो ए के बेस पे स्प्लिट कर दो और सी के बेस पे, क्योंकि यहाँ कॉमन कॉलम क्या है, ए है। ये मैंने पिछले वाले लेक्चर में आपको बताया हुआ है, ठीक है, जहां मैंने समझाया डिकम्पोजिशन एंड डिजायरेबल प्रॉपर्टीज, वहां मैंने समझाया हुआ है, ठीक है। दूसरा, इसको हम ऐसा भी कर सकते हैं, हम क्या करें, ए बी, ए सी और बी सी ऐसे ब्रेक कर दें। तो देखो ए बी फिर ए सी और बी सी। तो आप क्या करोगे, जब इन दोनों टेबल को आपको कंबाइन करना होगा तो ए के बेस पे कर लोगे। यहां देखो अब ए कैसा है, यूनिक है, ए कैसा है, ए की वैल्यूज कैसी है, यूनिक है, तो आपके रो जो है एक्स्ट्रा नहीं बढ़ेंगे, जब आप ज्वाइन करोगे तो एक्स्ट्रा रो नहीं बढ़ेंगे। और जब इन दोनों को कंबाइन करोगे तो ये किसके बेस पे कंबाइन होगा, सी के बेस पे। और सी भी कैंडिडेट की बनने लायक था, क्यों? क्योंकि सी जो है उसमें भी जो वैल्यूज हैं यूनिक है। तो सी के बेस पे अगर आप कंबाइन करोगे तो सी वन सी वन एक बार ही मैच होगा, एक रो आएगा, सी टू सी टू एक रो आएगा, सी थ्री सी थ्री एक रो आएगा, सी फोर सी फोर एक ही रो आएगा। तो जब आपका ये जो डिकम्पोज्ड हो रहा है उसके बाद जब आप ज्वाइन करके टेबल बनाओगे तो ये आपको एग्जैक्टली यही आपको टेबल मिलेगा जिसमें उतने ही टपल्स और रो होंगे जितने ओरिजिनल टेबल में हैं, ठीक है। तो आपका टेबल कैसा होगा, फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म में आपका टेबल होगा, ठीक है। तो बट ऑब्वियसली जो आपने डिकम्पोज किया, ये जो डिकम्पोज किया उसके बाद आपका क्या हो रहा है, लॉस नहीं हो रहा है इन इंफॉर्मेशन में, ठीक है। और ये जो डिकम्पोजिशन है ये आपका कैसा है, फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म में है। डिकम्पोजिशन कैसा है, फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म में है। यही कहलाता है आपका फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म या project join normal form. Thank you.